In this video I teach you worksheet four of chapter angles. तो देखो एंगल्स का अलग अलग कैटेगरी होता है, types of angles. Zero angle मतलब ज़ीरो डिग्री, एक्यूट एंगल मतलब जब ज़ीरो डिग्री टू नाइन्टी डिग्री के बीच में वैल्यू रहता है। जैसे अगर कोई एंगल हम मेजर किए और उसका वैल्यू आया फोर्टी डिग्री, तो वो कौन सा कैटेगरी में होगा? एक्यूट एंगल। तो ये लर्न करना है कि ज़ीरो टू नाइन्टी डिग्री अगर कोई एंगल होता है तो उसको एक्यूट एंगल बोलते हैं, और अगर एग्जैक्ट ज़ीरो डिग्री तो ज़ीरो एंगल। फिर अगर एग्जैक्टली नाइन्टी डिग्री कोई एंगल है तो उसको बोलते हैं राइट एंगल। वो इस तरह का दिखता है, एकदम स्ट्रेट लाइन रहता है, ये थोड़ा सा बेंड हो गया, इस तरह से रहता है, और वहां पर है ना छोटा सा स्क्वायर बनाया हुआ रहता है, तो उसी से समझ में आ जाता है कि ये राइट एंगल है। फिर obtuse angle 90 degree to 180 degree. अगर किसी एंगल का वैल्यू 90 से 180 के बीच में है तब वो ऑब्ट्यूज एंगल होता है। देखकर पहचाना जाता है, जैसे ये 90 डिग्री है ना, अब अगर कोई एंगल इससे बड़ा है, इस तरह का शेप का या इस तरह का शेप, तो देखने से ही समझ में आ जाता है कि ये सब का वैल्यू 90 से बड़ा है तो ये ऑब्ट्यूज एंगल है। 90 डिग्री से छोटा, जैसे इस तरह से ये एंगल, तो ये सब देखकर ही समझ में आ जाता है कि एक्यूट एंगल है, क्योंकि सबका वैल्यू 90 से छोटा दिख रहा है। और जब कोई एंगल इस तरह से स्ट्रेट लाइन होता है तो ये जो बीच में एंगल है इसको बोलते हैं 180 डिग्री। तो इसका मतलब जब स्ट्रेट एंगल होता है तो उसका वैल्यू होता है 180 डिग्री, वो इस तरह का दिखता है। तो यहां पर बोला है measure the following angles and verify them as acute, obtuse, right और स्ट्रेट। मेजर करके भी देख सकते हैं, अदरवाइज जो शॉर्टकट ट्रिक है वो क्या है, जैसे इस, ये 90 है, ये 90 दिख रहा है तो लिख देंगे राइट एंगल, ये दोनों 90 से बड़ा दिख रहा है तो ऑब्ट्यूज एंगल, इस तरह से। अब अगर डी में समझ नहीं आए तो फिर इसको मेजर करना होगा। तो हम क्या सिखाए थे कि इस तरह के एंगल को मेजर करने के लिए इसको चेंज कर लेंगे इस तरह से और रख के मेजर करेंगे। अंदर वाला स्केल के हिसाब से 60 डिग्री आ रहा है तो 60 डिग्री एक्यूट एंगल होता है, तो ये एक्यूट एंगल है। तो इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन करना है। सेकेंड क्वेश्चन में है कि draw the angles as per their types. जैसे एक एंगल ये लोग ड्रॉ करने बोला है एक्स वाई जेड, जो राइट एंगल है, तो हम क्या, अच्छा हम दिखाते हैं suppose P Q R acute angle, तो हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, स्केल से ड्रॉ करना, एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है ना, तो एक्यूट मतलब तो जीरो टू नाइन्टी होता है, जीरो टू नाइन्टी के बीच में कोई सा भी एक वैल्यू ले लो, सपोज हम लेते हैं सिक्सटी डिग्री, तो अब प्रोट्रैक्टर यहाँ रखेंगे एंड पॉइंट और लाइन ऐसे मैच कर लिए। अंदर वाला स्केल के हिसाब से 60 ये रहा, पॉइंट दे दिए। अब इस लाइन को हम ऐसे ज्वाइन कर देंगे पॉइंट टू पॉइंट। और नाम क्या देने बोला है, पी क्यू आर, तो पी क्यू आर और यहां लिख देंगे 60 डिग्री। इसी तरह से अगर बोला है ऑब्ट्यूज एंगल, तो ऑब्ट्यूज मतलब 90 टू 180, तो बीच का कोई सा भी वैल्यू ले लो, 92, 95, 90, 100, कुछ भी ले लो, 90 नहीं सॉरी, 100, 110, 120, कोई सा भी एंगल ड्रॉ कर दो और उसको करेक्टली नेम करो। So like this you have to complete worksheet 4 with the help of this video.